Hello friends, welcome to my channel gardening hacking. आज हम बात करेंगे roses के ऊपर पेस्ट अटैक का। दोस्तों, ये वीडियो बनाने का ये मकसद है कि अब टेम्परेचर जो है, क्लाइमेट चेंजेस बहुत तेज़ी से हो रहा है और अब ठंडी से गर्मी में आ रहा है। तो इसमें दोस्तों हमको ख्याल रखना पड़ता है कि इस टाइम पे Thrips का अटैक होता है और स्पाइडर Mites का अटैक होता है, जो कि अभी आपको देखने में पता नहीं चल रहा है। जैसे कि अभी gulab ke podhe हैं, बहुत हेल्दी दिख रहे हैं दूर से देखने में, मगर इनको अगर गौर से देखेंगे आप तो इसके अंदर पेस्ट अटैक होना स्टार्ट हो चुका है। देखिए, अगर मैं गौर से दिखाऊं आपको तो ये कर्ल होने लग गई हैं, इसमें Thrips का अटैक होने लग गया है। देखिए, अब मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए, पत्ती में मरोड़ अब शुरू होने लग गए हैं, इसको क्रंकल बोलते हैं। अब इसके अंदर Thrips और Mites का अटैक स्टार्ट होने लग गया है। दोस्तों, ये बहुत ही छोटे पेस्ट होते हैं, वो बहुत आंखों से विजिबल नहीं होते हैं और अगर सही टाइम पे इनका उपचार नहीं किया गया तो फिर ये बहुत डिवेस्टेटिंग हो जाएंगे, आपके पौधे को पूरी तरीके से ख़त्म कर देंगे। तो दोस्तों, वीडियो को पूरी तरीके से देखिएगा, इसके अंदर बहुत माइन्यूट एग्ज़ाम आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसको स्पॉट कर सकते हैं। और अगर आप मेरे वीडियो में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये देख सकते हैं, ये मैंने इसका जूम करके बताया हूँ, ये इस तरीके से पत्तों के अंदर फैल जाती हैं और इसके जो कॉर्नर्स होते हैं ये सूखने लग जाते हैं। अब क्योंकि ये सकिंग पेस्ट होते हैं, मतलब ये पत्ती के ऊपर चिपक के पत्ती का रस चूसते हैं, तो ये इस तरीके से लाइनें हो जाती हैं इसके ऊपर। दोस्तों, ये पेस्ट का अटैक बिल्कुल नेचुरल है क्योंकि मौसम बदल रहा है और पौधों के, gulab ke podho में अब पेस्टिसाइड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी पड़ गया है। तो सबसे पहले तो ये है कि आप जितनी भी ऐसी इन्फेक्टेड पत्तियां हैं उसको अलग कर लें, तोड़ के बिल्कुल अलग कर लीजिए। ये देखिए, ये मैंने मोड़ा तो आपको ये पूरी तरीके से ऐसी झुलसी हुई नज़र आएंगी और ये वाइट वाइट सा पाउडर ही आपको दिखेगा। तो ये पूरी तरीके से इन्फेक्टेड है। अगर ये इन्फेक्टेड होंगे तो आपके पौधों में gulab के फूल नहीं खिलेंगे। तो सबसे पहले तो आप ये करिए कि इन सबको तोड़ तोड़ के अलग कर लीजिए। जैसे मैंने ये ऑलरेडी तोड़ के अलग कर लिया है इस तरीके से। और जो टूटे हुए जो पत्तियां हैं उनको आप अलग रखें, पौधे में मिक्स ना करें। जैसे कि मैंने ये अलग करके रख लिया है। और जितनी भी हैं इसको आप गाड़ के ज़मीन के अंदर गाड़ दीजिएगा या तो फिर जला दीजिएगा, अदरवाइज़ ये पेस्ट आपके दूसरे पौधों में भी फैल जाएगा। तो इसको डिस्पोज ऑफ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। दोस्तों, कई सारी videos में इसके अंदर बताया जाता है कि होम रेमेडीज़ से आप इसको अलग कर सकते हैं, बट दोस्तों होम रेमेडीज़ के ऊपर करने पर आप पूरी तरीके से यकीन ना करें। अगर बच गए और अगर प्रॉपर तरीके से होम रेमेडीज़ नहीं किया तो बहुत ज़्यादा ये फैल जाता है और आपके पूरे पौधे को भी ये ख़त्म कर सकता है। कई जगह मैंने सुना है कि इसको लिक्विड सोप, नीम ऑयल या बेकिंग सोडा या वाइट विनेगर या राख से इसको ट्रीटमेंट किया जाता है, बट मेरा ये मानना है कि अगर हम इसकी जो प्रॉपर पेस्टिसाइड करें तो ये बहुत अच्छे से इम्प्रूवमेंट दिखाएगा इसके ट्रीटमेंट के अंदर और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो अब मैं बताता हूँ आपको किस तरीके से हमें ये करना है। अगर देखिए, अगर अगर ये फैल गया तो ये जो नई बर्ड्स हैं, ये देखिए मेरी ये पत्ती भी ख़राब हो गई है, नई पत्ती ही नहीं आ पाएगी तो फिर ये किस तरीके से आपका पौधा बढ़ेगा। तो अब क्या करना है मैं आपको ये बताता हूँ। हम इसमें ऑर्गेनिक पेस्ट और इनऑर्गेनिक पेस्टिसाइड लेंगे। तो ऑर्गेनिक पेस्ट में हमने नीम ऑयल लिया है और इनऑर्गेनिक पेस्ट में इमिडाक्लोप्रिड लिया है। दोस्तों इमिडाक्लोप्रिड स्पाइडर Mites, thrips और बहुत अच्छा इफ़ेक्ट देता है, क्योंकि क्या होता है कि ये जो सकिंग पेस्ट होते हैं इसका नर्वस सिस्टम पे जाके अटैक करता है। ये सिस्टमिक है, अगर आप स्प्रे करेंगे तो स्प्रे करने के बाद भी इसका असर रहेगा और नीम इसको तुरंत असर देगा। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही इफ़ेक्टिव कॉम्बिनेशन है और मुझे नहीं लगता इसके अलावा आपको कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। हाँ, हर वीक में आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से पाँच दिन में, सात दिन में या दस दिन में आप इसको रिपीट करिए जब तक कि पूरी तरीके से ख़त्म ना हो जाए। और अगर इमिडाक्लोप्रिड नहीं है तो आप उसकी जगह फिप्रोनिल भी ले सकते हैं, एक्सोडस भी ले सकते हैं और लिसेंटा भी ले सकते हैं। बट सबसे पहले क्या करना है, आपको पूरी तरीके से अपने पौधे को वॉश करना है। मैंने पूरी तरीके से पौधे को वॉश कर लिया गया है। अब सेकंड थिंग ये है कि कभी भी आप ये बात बिल्कुल गांठ बांध के रख लीजिए कि कभी भी आप अगर पेस्टिसाइड स्प्रे करेंगे तो वो शाम के वक्त ही करेंगे, पाँच बजे के बाद। ये अभी दिन का वक्त है इसलिए मैं आपको सिर्फ रिप्रेजेंटेशन के लिए बता रहा हूँ, हालांकि मैंने रात को ही स्प्रे कर लिया है जो मैं आपको बताऊँगा। तो आपको शाम के पाँच बजे के बाद आप कभी भी स्प्रे करेंगे तो आपकी पत्तियाँ कभी भी नेक्स्ट डे मुरझाएंगी नहीं। तो ये देखिए मैंने ले लिया है इमिडाक्लोप्रिड और साथ ही साथ ले लिया है नीम ऑयल। नीम ऑयल ये मेरा वाटर सॉल्यूबल है, तो आप भी वाटर सॉल्यूबल नीम ऑयल लीजिएगा क्योंकि वाटर सॉल्यूबल नीम ऑयल भी अवेलेबल है। और ये इमिडाक्लोप्रिड है, ये दो लीटर की शीशी है। मैं इमिडाक्लोप्रिड अराउंड दो एम एल पर लीटर लूँगा और नाप के हमेशा ज़रूर लीजिएगा कि नाप के अगर आप लेंगे तो फिर आपका बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रहेगा और कभी भी इसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होंगे।
और अब हम ये ले लेते हैं नीम ऑयल। नीम ऑयल भी आपको दो टू एम एल पर लीटर लेना है।
ये मेरे पास वाटर सॉल्यूबल नीम ऑयल है तो मैंने इसको भी टू एम एल ले लिया।
ये मैंने टू एम एल ले लिया है और अब इसको मैं अंदर डाल देता हूँ और इसको प्रॉपर तरीके से शेक कर लें।
आपको वन एम एल पर लीटर लेना है और
हाँ, अगर आपका नीम ऑयल अगर सॉल्यूबल नहीं है तो उसके अंदर आप थोड़ा सा डिश वॉशर लिक्विड डिटर्जेंट डाल दीजिए तो वो उसके अंदर सॉल्यूबल हो जाएगा प्रॉपर तरीके से।
दोनों को मिला लेना है, अच्छे तरीके से मिला लेना है।
अब अब हमको क्या करना है, हमको शाम के वक्त अच्छे से स्प्रे करना है। और स्प्रे किस तरीके से करना है, जैसे कि पूरा नहलाना धुलाना है अपने पौधे को इस तरीके से, जैसे आप ये प्रॉपर देख रहे हैं, ये देखिए।
नीचे की तरफ देना है ऐसे।
और जितना भी है पत्तियों के नीचे तरफ स्प्रे करिए, नीचे की तरफ स्प्रे करिए, पौधे को थोड़ा सा हटा के थोड़ा साइड करके ऊपर पत्तियों के नीचे भी प्रॉपर स्प्रे करिए। नीचे प्रॉपर स्प्रे करेंगे तो जो कांटेक्ट में आएगा, क्योंकि हमने नीम तेल डाला है, वो तुरंत इसके ऊपर असर डालेगा। और जो हमने इमिडाक्लोप्रिड करा है वो सिस्टमिक पेस्टिसाइड है और वो इसके ऊपर इफ़ेक्ट देगा करीब एक हफ्ते तक के। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। थैंक्स।